वेल एपिसोट की शुरुआत में हमें मॉनिंग का सीन दिखा जाता है जहां पर ये तीनों लड़कियां रेडी होती हैं अपने निव क्लास के लिए तब ही वो देख पाती हैं कि उनके बाकी के दो दोस्त आचुके हैं पीट और ओलिवर से मिलके लड़कियां उनसे पूछती हैं कि तुम्हारी रात कैसी भी थी जहां वो दोनों ही बताते हैं कि हमने काफी अच्छी नील ली तब ही उनका एक और दोस्त भागते आता हैं इन कहता है कि मैं लेट हो गया था मुझे माफ कर देना जहां वो बात करते हैं कि ननाव ने इस बार अपनी ड्रेस नहीं पहनी है और वो एकदम परफेट अकैडमिक गल लग रही है यह सुनके ननाव काफी खोश होती हैं कहते हैं कि हां मुझे ड्रेस रात कोई मिली अब मैं एकदम परफेट मजीशन लग रही हूँ न अपना प्रोटैनिस्ट ऑलिवर अपनी ननाव को देखता है और वो याद करता है उस टाइम का सीन जब उसका नहाते देख रहा था तभी उसका दोस्तों को इंटरप्ट कर देता है MvP टून सभी को इंटरप करता है और कहते है कि बहुत बाते हैं अभी हमें ब्रेकवास स्ट भी करना है आज हमारी पहली क्लास होने वाली है जहां ननाव कहते हū आथ तुम सहीं अथी पोल रहें आज हमारी मैजिक क्लास होगी जहां अपना Pete हाथ ख़ड़ा करता है और कहते हैं कि Sir मैं बताना चाहता हूँ टीचर बात सुनके काफी खोज होते हैं लेकिन उससे कहते हैं कि पहले तुम अपना इंटोड़क्शन दो वेल जो है एक मैच हार गए थे वो भी एक ऐसे इंसान से जिसको मैजिक आता ही नहीं तब से स्वर्ट डुलेट टेकनीक्स बनाई गई ताकि हम फ्रंट रेंज से एंड क्लोज रेंज से भी एनमी की उपर अटेक कर सके एंड अब बिना स्वर्ट के अलावा भी कुछ कॉमब स्किल्स पी सीखें तो बथाओ फे कौन जो है डूलेट में सबसे पहले आ गया आएगा तब ही अपनी प्यारी ननाव हाथ खड़ा कर देती है एंड कहती कि सर मैं पहले आओंगी सब देखके सब लोग शोगों यातने की ननाव कैसे फाइट कर रही है जहां पे सर कहती है क वह यह सारा सिनेरियो देखें अपना पूटैने समझ चुगा था कि रिचर्ड बस एक चालाक इंसान है जिसको जो अपनी ननाओं को हराना है इसको पता है कि इसको स्वर्ड टेक्निक नहीं आती है ताकि इसको हरा के अपनी सुप्रीमेसिक दिखा सके जैसे उनके मास्टर कहते हैं कि चलो ठीक है तुम्हारा फाइट कराई देते हैं तभी अपना पूटैने स्टॉरी वहाथ खड़ा करता है एंड कहता है कि सर मैं यहां पर अपनी ननाओं से डूइक करना चाहता हूं यह सब देखके रिचर्ड कहता है कि ओए पहले मैं यहां पर पहले आयों हाई होगी अभी हमारे अपर लेवल याने की मास्टर पर डिपन करता है कि और किसकी फाइट कराएंगे अपना ओलिवर यह सब सुनके कहता है कि हाँ ठीक है काफी अच्छा डिशियन रहेगा क्योंकि उनको भी पता है कि कौन सा डीमेट किसको मार सकता है तो अभी रिचर् क्याता है कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है मैं तयार हूँ प्रोटेगनिस्ट अपनी मेकफेरी को मनी मन देखता है और उसको टैंक्स भी बोल देता है फिर तभी हमने दिखायाता है कि उनका मास्टर अनौंस करता है कि पहला डूट वाइट होगी ननाव वसिस ऑलिवर और डूट वाइट होगी रिचर्ड वसिस मेकफेरी जहां में दिखायाता है कि वह अपने एक स्मॉल टूनमेंट टाइप के स्टक्चर में हैं जहां पर सकल में उनके सारे से पार्टी हैं और बाकी वह दोरों ही बीच में खड़े हुए हैं जहां फाइट स्टार्ट होने से प चेस्ट या हैट पे वार करो जहां प्रोटाइनिस्ट उससे कहता है कि ननाव को उतना मैजिक नहीं आता है तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं मैजिक बिलकुल कम से कम इस्तमाल करूँ तब भी उनके मास्टर अलाव कर देते हैं फाइट के लिए जहां पर अपनी ननाव इसने बहुत को मारा होगा तब इसकी सवड़ों लग रही है ना जाने कितने लोगत भाया होगा इसने इसकी ब्लेड ने कितना कून देखा होगा जहां पे अपनी ननाव फाइट लेते लेते पीची होजाती है यहीग हो जगा है इसकी आंख से आसू निकलना शूरु हो आसु देखे एंडों कसम खालेता है कि वो जो है पुई ताका सिर्ड लड़ेगा इससे एंडों कसम खाते हैं कि वो एक दूसरे से तप लड़ेंगे जब तक उन दुर में से कोई एक मर नी जाता है जैसी उपने फुल फॉर्म में आके लड़ते हैं उतने में उनका तब यह खड़ी होती एंड टीचरों कहती कि टीचर मैं जो है रिट्रीट करना चाहती हूं मुझे इसके साथ नहीं लड़ना एंड तब भी अपना रिचर्ड भी कहते हैं कि हाँ वही चीज इसके बाद उन दोने की फाइट रूप दी जाती है जहां अपना ओलिवर एंड न सब लड़ने नहीं वाला मैंने जाता कि मैं तुम मार हूं यह बोलते हो आगे चला याता है यह देखिए अपनी ननाओ काफी स्ट हुआती है एंड रोना शीरू कर देती है फिर हमें दिखाया आता है कि प्रोटैनिस और बागी के दोस्ट जहां भाहर बैटे होया जहां प जहां उनकी टीचर होती हो बसाती है कि तुम अपने आपको मैईशें तभी बोलोगे जब तुम अपनी मैजिक वन का इस्तमाल कर पाओ लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्फ करने के लिए अपने मैजिक की मदद से जहां पर तभी वो लोग सोचते हैं कि अभी की क्लास तो कोई है तो अपने आइडियाज और अपने ओपीनेस को बाहर कच रगे डब में फेक क्या ना यह मेरी क्लास है क्योंकि मैं यहां पर जितने भी क्रेचर है उन सब को अपने मैजिकल ऑबजेक्ट की तरह यूज करती हूं तो आज हम लोग कुछ मैजिकल ऑबजेक्ट का इस् की सई अमाउंट में जो है तुम्हें इनका कूंज को बनाना है और तुमने जादा दिया तो यह ब्लैक होना शुरू हो जाएंगे उसके बाद यह जैसी भार रहेंगे यह लोग एक बहुत ज्यादा ख़दरनाग मौश्र बन सकते हैं उसके बाद तुम्हें सभी को जला द यह सब बोलती कि जितने भी स्टुडेंट होते हैं उसके सब उनको बनाना शुरू कर देते हैं अपने मैजिक का राइट अमांट पोशन दे करके जहां पर मिकफेरी कहती है कि यह तो कितना आदा आसान है और एके करके सब भी सिल्क वार्म को को कॉकूर में बदलती है लेक कि एक उसका ब्लैक बढ़े आता है उसको और जला देती है यह सब देखके पीछे वाला जो लड़का ओतर कहते हैं तुम्हें यह सब आसान लग रहा है तब ही में फेरी जो होती है आपने ऑलिवर के पास आती है और कहती है कि तुम पीट की हेल्प करो मैं तब तक अपनी ननाओ की हेल्प करूंगी क्योंकि ननाओ को देखके मुझे साफ लग रहा है कि तुम दोनों के पीच में कोशना कुछ गलत हुआ है फिर तब भी हमें दिखायाता है कि आपना ओलिवर पीट को देख पा रहा है जिसने कम से कम पांच बना ही दिये हैं वहीं आपना जो ग् में बीच जाता है जहां पर हरी किसी का हो चुगा था लेकिन अभी भी केट लगी हुई थी मैक फेरी और ऑलिवर बात करते हैं कि केट के लिए सिर्फ क्लास नहीं है केट को एनिमल से काफी ज़्यादा प्यार है इसलिए वह काफी धीमे कर रही है तब हमें दिखायाता है क जो एक को कुन है वह जो है डेविल में बदल चुका यानि कि मॉंस्टर टैप का बन चुका और उसको ही काट देता है इस चीज को देख करके अपना प्रोटैंस एंपी दोनों ही उसको काट देते हैं पीचर यह सब देख लेती है एंड टीचर जो है इन दोनों के ही पॉइ कि मेरी फैमली बच्पन से हर प्रकार की क्रीचर को पालती हुई है मैं उन्हीं क्रीचर के साथ बड़ी हुई हूँ और जब भी मैं यह सब देखती हूं कि कोई पी इंसान अपने फायदे के लिए किसी डैमी हुमन या विकिसी क्रीचर को हट कर रहा है मुझे काफी ज़्य करता है क्योंकि आफ्टर आल तुम तुम हो जहां पे फिर उसको यह सब बोल करके जैसी दर्वाजा कोलता है वो दिखाता है कि उसकी पूरी टीम को ही टीचर ने भार भगा दिया था है यह सब अपनी केट उन सब कोई काफी जाता ठैंक की बोलती है तब यह अपना पूट इसे ही बजा पाएगी ओलिवर को कहता है कि इन सब की टेंशन लेने कि तुम्हें कोई जरुवत नहीं है तुम यहां पे क्यों आई हो जहां पर काट से उसको कहती है कि मैं आप इसलिए आई हूँ कि मास्टर ग्वेन की जो वक्षप होने वाली है इसलिए मैं कुछ टाइम को देखती हैं कि तुम इतनी चुप-चुप से क्यों हो क्या हो गया कोई परेशानी है कि तुम मुझसे बता सकती हो और अगर तुम्हें कोई बात करने को चाहिए तो मैं भी तुम्हारे साथ हूँ तो मुझसे बात कर सकती हो तब ही अपना जो पीट होता है और आजानक सा करा हम बस की पुख धूंड के ही आते हैं जहां पर फिर वह होती है अपने पीट को कहती है कि इस एरिये में समझ के रहना पड़ता है रात के टाइम पे और पर वह लोग उसकी भूद्ध के उसके साथ चलते हैं जहां पर पूद्ध को पुख मिल जाती हैं कि मुझे तो को रोख लेता है एंड तभी वहां पर एक और आती है जो कुन सभी को शीप के नाम पर डिस्क्राइब करती है कि तुम तीन हो तभी ऑलिवर कहते हैं कि तुम तो आपके बारे में चांदता हूं मैंने आपके आरह में काफी चीज़ी पड़ी हैं यह सुनके मैं काफी ज़्या गवरा भी गया था जैसी वह लड़की अपने बारे में सुनती है कि अच्छा तो तुमने मेरे उपर रिसर्च भी कर रही है फिर वो यह सब बोलके अपना जादू चलाती है जैसे वह पीट उसके पास आता है तब भी अपनी में फेरी पीट को बशा लीती है फिर वह उनक की पसंद ही नहीं किया तुम्हें थोड़ा और टाइम उसको देना चाहिए था बाइद ले तुमसे मार करके तुम्हार साथ खेल के काफी जादा मज़ा आने वाला है मुझे तभी पीछे से अपनी जो फॉर्थ ग्रेट वाली लड़की होती है वो कहती है कि यह काफी ज़ आट उसका हिंद इक्समेंगे पर खतम होता है तो अगर तुम सभी को वीडियो पसंद आए तो प्रिस वीडियो को लाइक कर देना और कोमें बदाना कि तुम्हें एपिसोड कैसा लगा बाइद विए तुम्हें काफी प्यार दिया था तो उसके तुमारा बहुत बढ़ा थैंक यू एंड या चैनल को सब्सक्राइब कर देना बेल एकम प्रेस कर देना इसके एपिसोड 3 की हिंदी एक्स्प्रेशन के वीडियो के लिए बाकी वट्सप इस वीडियो को शेयर कर सकते हो अपने एनिमे ग्रूप्स में या फिर एनिमे फ्रेंड्स के साथ एन हुआ है